बक्सर के रघुनाथपुर में हादसे की शिकार हुई ट्रेन जब आनंद विहार टर्मिनल से चलती है तो यहाँ पर चार लोगों का एक हंसता खेलता परिवार इस ट्रेन में सवार होता है। एकदम सुबह सुबह ये ट्रेन खुलती है और नहा धोकर तैयार होकर चार लोगों का परिवार इसमें सवार होता है। ट्रेन खुलने वाली होती है तो ट्रेन खुलने से पहले स्टेशन पर ट्रेन में बैठकर सेल्फी ली जाती है, स्टेटस लगाया जाता है और उसके बाद खुशी खुशी पूरे ट्रेन की यात्रा के दौरान एकदम मौज मस्ती से रास्ता कट रहा होता है। छुट्टी के लिए लोग, ये चारों लोग अपने गांव जा रहे थे और उसके बाद रास्ते में जो हुआ, अब परिवार एकदम आधा हो गया है। और जो पति है परिवार में, नाम है दीपक भंडारी, अपनी पत्नी को खो चुके हैं, अपनी बेटी को खो चुके हैं और एक छोटी बेटी फोन में वही तस्वीर जो उसने यात्रा शुरू करने से पहले सेल्फी में ली थी, सेल्फी लेकर जो फोटो उसने स्टेटस में लगाया था वो तस्वीर को देख रही है। पिता के पास उस बेटी को बताने के लिए कोई जवाब नहीं है। बेटी के आंखों से आंसू निकल रहे हैं, पिता अलग रो रहे हैं और बस वही सेल्फी बार बार बेटी निहार रही है। अस्पताल का ये माजरा है, बक्सर के एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में दोनों भर्ती हैं। अब इसकी पूरी जो कहानी है, कैसे यात्रा शुरू हुआ, वो परिवार कौन है, पूरी जानकारी आपको विस्तार से वीडियो में बताएंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। बक्सर के रघुनाथपुर में एक ट्रेन हादसा होता है। ट्रेन हादसे में उस ट्रेन की पूरी जितनी बोगियां थी सारी की सारी डिरेल हो जाती है, पटरी से उतर जाती है, पटरी से पलट जाती है। आनंद विहार टर्मिनल से जा चलकर ये कामाख्या जाने वाली ट्रेन है, नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस के नाम से इसका जाना जाता है। और ये ट्रेन सुबह सुबह आनंद विहार टर्मिनल से खुलती है। अब सात बजकर चालीस मिनट सुबह इसका समय है ट्रेन खुलने का, एकदम सुबह सुबह का समय होता है। और आनंद विहार टर्मिनल पर ऐसे ही सुबह सुबह घर से एकदम तैयार होकर काफी उत्सुकता से, एक्साइटमेंट में घर जाने की खुशी में एक परिवार निकलता है। आसाम के रहने वाले हैं दीपक भंडारी, जिनकी उम्र उनचालीस साल है। वो अपनी पत्नी उषा भंडारी, जिनकी उम्र तैंतीस साल है। इसके अलावा उनकी दो जुड़वा बेटियां, एक का नाम आकृति है, दूसरे का नाम आदिति है। दोनों की उम्र महज अभी आठ आठ साल है। इन सारे लोगों की छुट्टी होती है। छुट्टी में ये लोग अपना सारा समय, अपनी छुट्टियां गांव में बिताने की प्लानिंग करते हैं और गांव जाने के लिए असम के जलपाईगुड़ी में इनका घर था। ये लोग सुबह सुबह तैयार होकर आनंद विहार से ये ट्रेन पकड़ते हैं। अब सुबह सुबह खाना खाकर नहा धोकर एकदम से पूरी तैयारी के साथ ये लोग स्टेशन पहुंचते हैं। स्टेशन पहुंचकर ये लोग एक सेल्फी लेते हैं, जैसा कि आमतौर पर जितने मिलेनियल किड्स हैं और आजकल का जो रिवाज बन गया है, सोशल मीडिया पर फोटो अपलोड होता है, स्टेटस लगाया जाता है व्हाट्सएप पर, वैसे ही एक सेल्फी ले जाती है। फिर ट्रेन में बैठकर दीपक भंडारी का पूरा परिवार सेल्फी लेता है और वहीं आज सेल्फी एक उनकी बेटी का सहारा बना हुआ है। उसी तस्वीर को देखकर वो बार बार रो रही है।
अब होता क्या है कि सुबह से ये लोग चलते हैं, सेल्फी लेते हैं, स्टेटस लग जाता है। पूरे ट्रेन के दौरान जो दोनों बेटियां थी, जुड़वा बेटियां हैं, महज आठ साल की हैं, मस्ती करती हैं, काफ़ी अच्छे से हंसता खेलता परिवार चला आ रहा था। जो बाप थे अपनी बेटियों को गांव के बारे में बता रहे हैं कि वहां जाकर ये करेंगे, फलाना मस्ती करेंगे, इधर घुमाएंगे, उधर घुमाएंगे, तमाम सपनों को संजय संजोए हुए ये लोग रास्ते में जा रहे हैं। जब ट्रेन रात को पहुंचती है बक्सर के पास, वहां पे रात का खाना खाया जाता है। सब लोग अपनी पूरी तैयारी करते हैं और उसके बाद खाना खाकर अपनी मस्ती में लगे थे। इसके बाद सोने का समय आता है, लेकिन जैसे ही ट्रेन बक्सर से खुलती है, रघुनाथपुर स्टेशन पहुंचती है और साढ़े नौ बजे के करीब वहीं रघुनाथपुर स्टेशन और उसका पोल संख्या छह सौ उनतीस बटा आठ, जिसके पास उस पोल में कर्व बना हुआ था, पटरी फटी हुई थी, जो हादसे के बाद से दो फीट से ज़्यादा फट चुकी है। यहाँ पे ट्रेन पहुंचती है और अचानक से जो भूकंप जैसा एकदम झटका लगना शुरू होता है। अब झटका इतना जोरदार था, बोलकर बताया भी नहीं जा सकता है, लेकिन जो वहाँ के लोग हैं और ट्रेन में बैठे लोग जो इस हादसे के शिकार हुए हैं, उनके बारे में जानिएगा तो शायद आप हादसा का कल्पना कर सकते हैं, झटके का कल्पना कर सकते हैं। ट्रेन जैसे ही इस पोल नंबर के पास पहुंचती है, ट्रेन हिलना शुरू करती है और झटका इतना जोरदार था कि शीशे से वो जो उनकी पत्नी थी दीपक भंडारी की और उनकी एक बेटी, शीशे से वो लोग बाहर जाकर गिरते हैं। अब इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्यों ड्राइवर को 120 के स्पीड में ब्रेक लगानी पड़ी थी और कितना जोरदार झटका था, कितना तेज ट्रेन हिल रहा था कि सीट पर बैठे हुए उनकी पत्नी और उनकी एक बेटी शीशे से बाहर जो खिड़की होती है उससे बाहर निकल जाते हैं और जाकर वो बाहर गिरते हैं और दोनों की मौत हो जाती है। हालांकि जो भाग्य था या जो भी कहें, जो उनके पति थे दीपक भंडारी और उनकी एक बेटी जिसका नाम अदिति है, वो बच जाती है। जुड़वा बहनों में से एक आकृति तो बाहर जाके गिरी अपनी मम्मी के साथ, लेकिन अदिति अपने पिता के साथ अंदर बच जाती है। वो लोग भी बेहोश होते हैं, उनको रेस्क्यू किया जाता है, अस्पताल पहुंचाया जाता है, जिसके बाद डॉक्टर बताते हैं कि इनकी हालत में सुधार हो गई है, ये बच जाएंगे। लेकिन अभी जो सारा खुशी था, जो सारा प्लानिंग था कि हम लोग छुट्टी में गांव जाएंगे, वह दिल्ली में बार में काम करने वाले दीपक भंडारी जब उनको छुट्टी होती है, बच्चों के स्कूल में छुट्टी लेकर ये गांव जाने की प्लानिंग से, छुट्टी मनाने की प्लानिंग से आए थे। अब जो बेटी है आकृति जो बच गई है, आकृति तो मर गई है, लेकिन जो आदिति जो बची हुई है उसकी जुड़वा बहन, वो सवाल पूछ रही है कि मम्मी कहाँ है और बहन कहाँ है, और पिता के पास कोई जवाब नहीं है। बेटी बार बार उसी स्टेटस को जो यात्रा शुरू करने से पहले उसने ली थी, उसी सेल्फी को देख रही है, जूम कर रही है और उसको देख देख कर रो रही है। शायद उसको भी अंदेशा है कि मम्मी और बहन के साथ कुछ ना कुछ गलत हो गया है, कुछ ना कुछ गड़बड़ इन लोगों के साथ हो गया है और शायद ये लोग वापस ना आए। इसलिए बेटी तस्वीर को देख रही है, रो रही है और बार बार ये पूछ रही है कि मम्मी कहाँ है, और पिता के पास कोई जवाब नहीं है। इकोनॉमी का एम वन क्लास और उसमें वो बैठे हुए लोग, वो सारा सीट जहाँ पे एक समय खुशी चल रहा था, पूरी प्लानिंग हो रही थी, सपने देखे जा रहे थे छुट्टी मनाने के, अब वो सारा सीट याद करके, वो सारा समय याद करके दीपक भंडारी रोए जा रहे हैं और बेटी को बताने के लिए कोई उनके पास जवाब नहीं है। बाकी ये थी इस हादसे की कुछ कहानियां, अलग-अलग कई सारी ऐसी कहानियां हैं। बाकी आप लोग इस पर क्या कहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।